प्रत्याशी के रूप में कोई पूर्व से ढूनना चाहिए भारत के पूर्वी क्षेत्र से ढूनना चाहिए और हो सके और हमारा प्रयास महिला को हमको स्थान देना चाहिए और आज तक कोई आदिवासी ट्राइबल प्रत्याशी राष्ट्रपती के रूप में नहीं आया है इसलिए हमें ट्राइबल पर और पहली बार कोई ट्राइबल को अंडिये के तरफ से हम कैंडिडेट बना सकेंगे इसलिए श्रीमती द्रावपदी मुर्मू इनको राष्ट्रपती का प्रत्याशी घोशित किया गया है एंडिये की तरफ से और हम सब जानते हैं कि श्रीमती द्रावपदी मुर्मू जैसे राधा कृष्णन जी शिक्षा से जुड़े हुए थे सरपली राधा कृष्णन राष्ट्रपती के रूप में उसी प्रकार द्रावपदी जी का भी जीवन जीवन शिक्षा से जुड़ा रहा और वो टीचर के रूप में, शिक्षक के रूप में उन्होंने अपना जीवन प्रारंब किया बाद में वो काउंसिलर भी बनी और वाइस चेर पैरसन रायरंगपूर की बनी और उसके बाद उन्होंने एक लंबा अर्षा विधायक के रूप में देखा और विधायक के रूप में वो मंत्री बनने का भी उनको स्वभागी मिला उन्होंने सरकार में मंत्री के रूप में भी गौवर्मन्ट अफ उरिसा में ट्रांसपोर्ट, कॉमर्स, अनिमल हजबंडरी मिनिस्ट्री और फिश्ट्री मिनिस्ट्री को भी उन्होंने सभाला और बाद में वो 2015 से लेकर 2021 तक जारखंड स्टेट की गवर्नर रही तो इस तरीके से उनका राजनितिक जीवन रहा है एक बहुत ही समवेदंशील महला नित्री जिन्होंने शिक्षा से अपने आपको जोड़ करके जीवन में आगे बढ़े और जो जो जिम्मेवारियां उनको दी गई उन्होंने बहुत उत्तम तरीके से उसको निभाया है इसलिए NDA ने और NDA के सभी घड़क दलों के साथ बातचीत होते हुए आज संसतिय बोर्ड ने शीमती द्रौपदी मुल्मू को अपना राष्ट्रपती के कैंडिडेट के रूप में घोशित किया है बाकी जानकारियां और डीटेल हम देंगे उनका बाया डाटा आपको अटैच कर दिया जाएगा यही घोश्टा मुझे करनी थी तो यह भी सब डीटेल्स वरकाउट होगा हम लोग उसके दृष्टी से चर्चा करेंगे लेकिन घोश्टा होई है यह में बहुत बहुत घंदेवाद है